मैंने सालू को ही बोला था तू चॉकलेट ले ले तो बोल लिया कि नहीं मेरे को चॉकलेट पसंद नहीं है। और कल तक खा रही थी चॉकलेट लेकिन आज तो क्यों नहीं खा रही है चॉकलेट?
अब नहीं खाऊँगी।
हेलो दोस्तों कैसे हो फ्रेंड? बड़ों को नमस्कार बड़े बुज़ुर्गों को प्रणाम। दोस्तों शाम के पाँच बज रहे हैं और दोस्तों हम लोग पार्क में आए हुए हैं और सालू को देखो वर्कआउट कर रही है।
वर्कआउट नहीं कर रही मैं थक के बैठ गई।
दोस्तों अभी अभी वर्कआउट कर रही थी अब बोल रही थी ना कि अब देखना मेरी फिटनेस ना बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। और निश्चल ही बोल रहा है कि मम्मी आप जिम करो। और देखो यहाँ पे एक डॉग है निश्चल को डॉग से बहुत ज़्यादा प्यार है। और देखो डॉग के साथ खेल रहा है निश्चल। दो तीन एक्सरसाइज किया है सालू ने और उसी में बोल रही है कि मैं थक गई हूँ अब मेरे से एक्सरसाइज नहीं होगा। है सालू?
पहली बार ज़िंदगी में करी हुई एक्सरसाइज तो कहाँ से हो?
बोल रही है पहली बार ज़िंदगी में करी हूँ। तो हर रोज़ करेगी ना तभी तो अच्छा रहेगा। और निश्चल सिखा रहा अपनी मम्मी को कि मम्मी वर्कआउट ऐसे करते हैं। सालू मेरे को एक चीज़ बता तू अभी वर्कआउट कर रही थी लेकिन तू अभी एक दो वर्कआउट के करने के बाद ही तू बोल रही है कि मैं थक गई हूँ ऐसे कैसे काम चलेगा?
धीरे धीरे इंसान को एक्सपीरियंस बढ़ता है।
अभी थोड़ा सा तो वर्कआउट कर ले।
मैं कर ली मैं पतली भी हो गई।
पतली हो गई तू एक दिन में वर्कआउट करने से?
और
क्या बात है कसम से। सालू को देखो अभी थोड़ा वर्कआउट किया है और थोड़ा सा रनिंग किया है और अभी वॉकिंग किया है।
मैं बहुत रनिंग नहीं की वॉकिंग की। <laughs>
मेरे को लगा कि तू रनिंग कर रही थी।
नहीं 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 रनिंग
तो दोस्तों इसने थोड़ा सा वॉकिंग किया है और अभी आके यहाँ पे बैठ गई है और बोल रही है कि मैं तो थक गई हूँ। तो जब तू थक गई तो, तो फिर पार्क में वर्कआउट करने क्यों आ रही है?
और क्या? अब भी मैं नहीं थक गई अभी आपने बिठाया मुझे।
अच्छा मैंने बोला बैठ जाने के लिए।
और क्या?
खुद तो बोल लिया कि मैं थोड़ा सा बैठ जाऊँ फिर चलते हैं दुकान पे सामान लेने के लिए।
तो दुकान है कितनी दूर है बताओ।
हाँ यहाँ से दोस्तों एक से डेढ़ किलोमीटर दूर है। थोड़ा सा मेरे को दाल वाल लेके आना है क्योंकि थोड़ा दाल ख़त्म है घर में।
हाँ।
दाल लेके आना है थोड़ा चावल भी नहीं है घर में तो लेके आना है। निश्चल आज पार्क में बहुत खेला है और अभी साढ़े पाँच बज रहे हैं। मैं इसको बोल रहा हूँ चल अब चलते हैं दुकान वहाँ पे सामान लेना है। लेकिन निश्चल बोल रहा है कि पापा मुझे अभी थोड़ा सा और खेलना है, है।
ठीक है चलो दादा चापा भी और नहीं।
ओरियो बिस्कुट हर रोज़ तू चॉकलेट बिस्कुट लेता है।
हाँ।
है निश्चल?
हाँ मैं तो खाऊँगा आप क्या
तेरा पसंद है ना ओरियो बिस्कुट?
आप क्या करोगे?
अच्छा लगता है तेरे को ओरियो बिस्कुट?
हाँ।
दोस्तों ये अभी खेल रहा था और अभी बोल रहा था कि पापा मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन जैसे ही मैंने बोला ना तेरे को चॉकलेट बिस्कुट दिलाऊंगा मैं ओरियो, तो ये बोल रहा है ठीक है पापा चलो दुकान। दोस्तों हम लोग जा रहे हैं मार्केट और वहाँ से सामान लेने के लिए। यहाँ से डेढ़ किलोमीटर दूर है और निश्चल बोल रहा है कि पापा कितना दूर है।
अरे कुछ दूर नहीं है चलो।
अभी तो तू बोल रहा था कि पापा मेरे को इतना दूर चलना पड़ेगा और अभी बोल रहा है कि दूर नहीं है, हैं?
हाँ चलो आप।
और निश्चल वाटर बोतल लिया हुआ है अपने हाथ में, बोला है पापा जब प्यास लगेगी ना तो पानी पी लूँगा, लेकिन मेरे को चॉकलेट ज़रूर दिला देना। है निश्चल?
हाँ।
आखिर दोस्तों हम आई गए मार्केट और निश्चल बहुत ज़्यादा खुश है। निश्चल बोल रहा है कि पापा मज़ा आ गया कसम से। दोस्तों ये मार्केट सालू और निश्चल पहली बार आए हैं। यहाँ पे दुकान है और यहाँ पे सही प्राइस पे मिल जाता है सामान राशन का। तो अभी दाल लेना है, चावल लेना है और निश्चल के लिए बिस्कुट है ना निश्चल? निश्चल को देखो, निश्चल ये देखिए यहाँ पे खड़ा है और पानी को देख रहा है। बोला पापा मज़ा आ गया कसम से। निश्चल कैसा लग रहा है?
यार नज़ारा है इधर का।
क्या नज़ारा है, कसम से। निश्चल को बहुत ही अच्छा लग रहा है। दोस्तों, हम लोग गए थे सामान लेने के लिए, लेकिन दोस्तों थोड़ा महँगा सामान था तो इसलिए नहीं ले पाए। तो अब दूसरी दुकान पे जाएँगे, वहाँ पे लेंगे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा महँगा सामान है। और निश्चल ने लेकिन चॉकलेट ले लिया और निश्चल चॉकलेट खा रहा है। मैंने सालू को ही बोला था, तू चॉकलेट ले ले। तो बोल दिया कि नहीं, मेरे को चॉकलेट पसंद नहीं है। और कल तक खा रही थी चॉकलेट, लेकिन आज तो क्यों नहीं खा रही है चॉकलेट?
अब नहीं खाऊँगी।
बहुत अच्छा मौसम हो रखा है दोस्तों, कसम से, सच्ची में। दोस्तों, ये देखिए हम लोगों ने सामान ले लिया है, दाल लिया है, चावल लिया है और सालू ने ना राजमा भी लिया है, छोले, उड़द की दाल, चार पाँच तरीके के दाल ले लिया है सालू ने। सालू को बहुत अच्छा लगता है दाल, मिक्स दाल बहुत पसंद है है ना सालू?
मिक्स दाल पसंद है। हाँ।
तो हम लोगों ने यहाँ पे ले लिया सामान, दूसरी मार्केट में मिला है क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा महँगा था सामान तो अब घर जा रहे हैं। दोस्तों, ये देखिए निश्चल को, निश्चल ना अभी जो भी राशन का सामान लेके आए थे ना, ये देखो, इसमें से थैली में से निकाल रहा है और बोल रहा है कि देख रहा हूँ कोई सामान दुकान पे छूट तो नहीं गया। निश्चल सारे सामान आ गए हैं।
ये मैं देख रहा हूँ छूट तो नहीं गया।
और निश्चल ने ना अपने लिए सेवई का पैकेट भी लिया है। निश्चल तेरे को बहुत पसंद है ना सेवई की खीर?
हाँ एक चीज़ है भूल गया अपना ओरियो।
ओरियो बिस्कुट।
हाँ।
तूने मोनाको बिस्कुट ले लिया है नमकीन, ठीक है ना?
अरे
और चॉकलेट भी तो खाया था तू।
हाँ खाया था।
ठीक है, कल ला दूँगा तेरे लिए ओरियो बिस्कुट।
ठीक है।
और देखो, अभी सब सामान को काउंट कर रहा है कि सही तो लिए है पापा ने, कहीं कोई सामान छूट तो नहीं गया। और अब अभी मम्मी को बोला था ना कि मम्मी, मेरे को लग रहा है ना कि कोई सामान कहीं छूट गया, इसलिए मैं सामानों को देख लेता हूँ। तो ये अभी सामानों को देख रहा है। सारे सामान आ गए ना निश्चल?
देख रहा और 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 सामान भी।
और सामान भी है। दोस्तों ये देखिए, निश्चल ना सामान को निकाल रहा था और देखिए जितना भी चावल था ना सबको बिखेर दिया है पूरे सोफे पे।
गिरा दिया है।
ये देखिए पूरे सोफे पे गिरा दिया चावल को। ये देखिए पूरा चावल जितने भी हम लेके आए थे पूरा चावल को गिरा दिया है। सालू चाय बना रही है और इसको अभी थोड़ा सा चावल गिर गए थे तो थोड़ा सा चाय लेट बन रहा है क्योंकि ये चावल थोड़ा सा साफ करने लगी थी। निश्चल ना कोई भी सामान आता है ना घर में तो ऐसे ही देखता रहता है कि कौन सा सामान आया है, कौन सा सामान नहीं आया है, उसका बस यही काम है निश्चल का। तो अभी थोड़ा चाय बनने में लेट हो गया है क्योंकि थोड़ा सालू को थोड़ा टाइम लग गया था चावल साफ़ करने में। और अभी ये चाय बना रही है और निश्चल के लिए दूध गर्म हो रहा है क्योंकि निश्चल को शाम के टाइम में दूध हॉर्लिक्स ज़रूर चाहिए और साथ में बिस्कुट। निश्चल नाराज़ हो गया है। निश्चल बोल रहा है कि पापा क्या हो गया, चावल गिर गया तो क्या हो गया। तो बेटा मैं थोड़ी कुछ बोल रहा हूँ, लेकिन तू ना जब कोई सामान घर में आता है ना तो उसे मम्मी को देखने दिया कर, तू मत देखा कर, क्योंकि कोई भी सामान गिर जाता है, ठीक है ना निश्चल? अब मान भी जा निश्चल, नाराज़ क्यों है? ठीक है, कल तेरे को ना मैं दो ओरियो बिस्कुट दिलाऊँगा और साथ में एक चॉकलेट। ठीक है निश्चल?
ठीक है।
अब देख, हंस लिया। है? अब तो नाराज़ नहीं है?
हाँ।
अब नाराज़ नहीं है ना?
नहीं।
अच्छा तू मेरे को बता, तू पार्क में सबसे अच्छा तेरे को क्या लगता है? रनिंग करना अच्छा लगता है, झूला पे झूलना अच्छा लगता है, या तेरे को क्रिकेट खेलना अच्छा लगता है, फुटबॉल खेलना अच्छा लगता है निश्चल?
उधर?
हाँ।
हाँ उधर झूला झूले।
झूला झूलना।
हाँ तो बहुत बढ़िया झूले।
निश्चल को बहुत ही पसंद है झूला झूलना, है ना निश्चल?
हाँ।
क्या बात है निश्चल। सालू, चाय बनने में कितना टाइम है सालू?
बस बन ही गई दो मिनट।
यार तुम आधे घंटे से चाय बना रहे हो और देखो अभी सफ़ाई करने में लग गए।
तेल गिर गया था यहाँ पे तो।
अब क्या हो गया यार, जल्दी से चाय बनाओ ना।
बन रही है अब मैं सर पे रख लूँ क्या?
हद है यार, इतना देर में कोई चाय बनाता है? पिछले आधे घंटे से चाय बना रहे हो तुम।
अच्छा बड़ा आधा घंटा हो गया। आधा घंटा तो आपको आए हुए भी नहीं हुआ है।
अच्छा आधा घंटा मेरे को यहाँ पे आए हुए नहीं हुआ है।
नहीं।
निश्चल को देखो, निश्चल डांस कर रहा है। निश्चल बोला, पापा आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज ना सेवई की खीर मिलेगी खाने को। है निश्चल? इसलिए निश्चल डांस कर रहा है। निश्चल को डांसिंग करना बहुत पसंद है क्योंकि जब अच्छा खाना बनता है ना तो निश्चल डांस करता है। क्यों निश्चल, ऐसा क्यों?
अच्छा लगता है।
तेरे को अच्छा लगता है डांस करना? क्या बात है निश्चल। दोस्तों चाय बनने में तो अभी टाइम है, 10 से 15 मिनट, क्योंकि सालू बोल रही है कि पहले मैं किचन की सफाई करूंगी फिर चाय बनाऊंगी, तो अभी चाय बनने में थोड़ा सा टाइम है। ठीक है दोस्तों, तो कैसा लगा ब्लॉग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर भी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, हेल्दी रहिए और हेल्दी खाइए। ओके थैंक्स दोस्तों।